Welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग एकदम अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई भी उतने ही अच्छे से कर रहे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम हिंदी का लास्ट टॉपिक लिंग पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर आपको मैं नोट करवाऊंगी, पहले आपको चीज़ों को समझना है, उसके बाद आपको नोट करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियोस देख सकते हैं, ना केवल आप हिंदी के अदर सब्जेक्ट से भी सारे वीडियोस देख सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। हेडिंग करिएगा लिंग। अगर हम लिंग की बात करें तो लिंग जो है हमारा अंग्रेजी भाषा की GENDER शब्द के लिए प्रयुक्त होता है। किसके लिए? GENDER. ठीक, इसका मतलब क्या होता है? इसका अर्थ जो होता है आपका वो होता है आपका चिन्ह, चिन्ह या पहचान का साधन, चिन्ह या पहचान का साधन, पहचान का साधन। ठीक, अगर हम ये बात करें कि लिंग हम किसे कहेंगे तो आप सभी को पता होगा कि शब्द के जिस रूप से हमें ये पता चलता है कि वह पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, वही हमारा क्या कहलाता है, व्याकरण में लिंग कहा जाता है। तो पहले तो आपको यही नोट करना है कि लिंग किसे कहते हैं, डेफिनेशन जो आप कहेंगे जिसको, तो लिख लीजिएगा शब्द के जिस रूप से, शब्द के जिस रूप से यह पता चलता है, यह पता चलता है, यह पता चलता है कि वह पुरुष जाति का है, पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, किस जाति का है, पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का, स्त्री जाति का, उसे व्याकरण में लिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? लिंग। व्याकरण में लिंग कहते हैं। ठीक, अब अगर हम हिंदी में बात करें कि हमारे लिंग कितने प्रकार के होते हैं, तो हिंदी में जो हमारे लिंग हैं वो दो होते हैं। तो हिंदी में लिंग आपके दो होते हैं, याद रखना है। हिंदी में लिंग दो होते हैं, दो होते हैं। कौन कौन सा? पहला तो होता है आपका स्त्रीलिंग। क्या होता है आपका? स्त्रीलिंग होता है। दूसरा होता है आपका पुल्लिंग। लिख लीजिएगा पुल्लिंग। ठीक, ये आपको यहाँ पर नोट करना है। अब आपके मन में आ रहा होगा फिर उभयलिंगी कहाँ गया, तो उभयलिंगी शब्द मैं आपको बता देती हूँ, आपको ये पहले नोट करना है, उसके बाद आपको उभयलिंगी जानना है। तो यहाँ पर मैं आपको साइड में उभयलिंगी के बारे में बताऊंगी इस तरीके से। आप नीचे ही लिखिएगा, मेरे पास इधर जगह है इसलिए मैं लिख रही हूँ। उभयलिंगी शब्द भी आपको जानना होता है, आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा उभयलिंगी शब्द है।
तो उभयलिंगी शब्द वो होते हैं जिनका प्रयोग हम दोनों ही लिंगों के लिए, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए करते हैं, उनको हम उभयलिंगी कहते हैं। जैसे प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री का प्रयोग हम स्त्री के लिए भी करते हैं और पुरुष के लिए भी करते हैं, यानी कि दोनों ही लिंग के लिए करते हैं। मंत्री का प्रयोग हम स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए करते हैं। इंजीनियर हुआ जैसे, अब इंजीनियर में कभी ये नहीं कहा जाता है कि स्त्री स्त्री इंजीनियर, पुरुष इंजीनियर, हमेशा यही कहा जाएगा कि मैं एक इंजीनियर हूँ। तो ये क्या हो गया, यहाँ पर आपके दोनों ही लिंग के लिए प्रयोग हो, प्रयोग होता है। डॉक्टर हुआ आपका, मैनेजर हुआ आपका, ये ऐसे शब्द हैं जो आपके उभयलिंगी शब्द कहलाते हैं और जिनका प्रयोग दोनों ही लिंगों के लिए होता है। तो यही आपको जानना है, पहले तो नोट करना है। कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं, ऐसे भी होते हैं, ऐसे भी होते हैं जिनका प्रयोग, जिनका प्रयोग दोनों लिंगों के लिए, दोनों लिंगों, दोनों लिंग कौन कौन से हैं, स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग तथा पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा पुल्लिंग में होता है, में हो सकता है। ठीक, ये आपको नोट करना है। नेक्स्ट आपको यहीं पर नोट करना है, इन शब्दों में लिंग परिवर्तन नहीं होता। ठीक है, इन शब्दों में, इन शब्दों में लिंग परिवर्तन नहीं होता, लिंग परिवर्तन नहीं होता। ठीक, अब यहाँ पर आपको देखना है कि कौन से ऐसे आपके शब्द हैं, तो मैंने यहाँ पर नोट करवा देती हूँ। जैसे, जैसे कि आगे आपको लिखना है, प्रधानमंत्री हुआ आपका, प्रधानमंत्री, ये क्या है आपका, उभयलिंगी है। ठीक, मंत्री हुआ आपका, इंजीनियर, डॉक्टर, इंजीनियर, डॉक्टर हुआ आपका, इंजीनियर, डॉक्टर, और क्या, मैनेजर हुआ आपका। ठीक, मैनेजर आपको नोट कर लेना है। कभी आप हॉस्पिटल में जाएंगे तो यही कहा जाता है डॉक्टर साहब आ रहे हैं। कभी आपने ये नहीं सुना होगा कि आपके कोई पुरुष डॉक्टर आ रहे हैं या फिर महिला डॉक्टर आ रहे हैं, सीधा यही कहा जाता है डॉक्टर आ रहे हैं या फिर डॉक्टर बुला रहे हैं। ठीक, तो आप कैबिन में जाते हैं तब भी आप यही कहते हैं डॉक्टर साहब कहते हैं ना। आप कभी भी वहाँ पर लिंग नहीं बताते, क्योंकि हम इन शब्दों का प्रयोग दोनों के लिए करते हैं, प्रधानमंत्री, मंत्री, इंजीनियर, डॉक्टर, मैनेजर। ठीक, अब देखिए एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ, आपसे क्वेश्चन कैसा आता है। आपसे पूछा जाता है कि नौकर जो है इसका स्त्रीलिंग बताइए, तो ये तो बहुत कॉमन है, आप बता देंगे कि नौकर का स्त्रीलिंग होगा नौकरानी, क्षत्रिय का क्षत्राणी होगा, चौधरी का चौधरानी होगा, मुगल का मुगलानी होगा, भाव का भवानी होगा, देवर का देवरानी होगा। ये बच्चों वाला खेल हो गया। प्रिय का प्रिया हो गया, छात्र का छात्रा हो गया, सुत का सुता हो गया। ये बिल्कुल बच्चों वाला खेल है, आप इसको कर लेंगे।
ठीक, तो इसको नहीं करना है आपको, इसको मैं नहीं करवाऊंगी, ये बिल्कुल आपके दिमाग का है। अच्छा आप खुद बताइए, अगर आपसे कहा जाए कि सड़क है, सड़क का आप बहुवचन बनाइए तो आप दो सड़कें कर देंगे, तो ऐसे ही आपने कैसे बनाया, मन से बनाया, तो यहाँ पर एक वचन बहुवचन में मैं पहुँच गई, मैं बस आपको समझा रही हूँ। ऐसे ही स्त्रीलिंग पुल्लिंग में ये आपको आसानी से आ जाता है। जब आपके चार ऑप्शन आपको दिखेंगे, अब जैसे भाग्यवान है तो भाग्यवान का भाग्यवती आप कर देंगे, शक्तिमान का क्या कर देंगे, शक्तिमती कर देंगे, ये होता है आपका। लेकिन कुछ जो आपको याद रखने पड़ते हैं मैं वो आपको आज बताऊंगी, जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, कि स्त्रीलिंग की पहचान और पुल्लिंग की पहचान। ठीक, तो वही आपको नोट करवाऊंगी मैं, आगे आप नोट करिएगा। सबसे पहला आपको नोट करना है स्त्रीलिंग की पहचान, किस तरीके से स्त्रीलिंग की पहचान की जाती है। स्त्रीलिंग की पहचान आपसे अब ऐसा कभी नहीं पूछा जाएगा कि आपका वक्ता जो है, वक्ता का स्त्रीलिंग बताइए, कभी नहीं कहा जाएगा आपसे। अब आपसे पूछा जाता है, चार शब्द दिए जाएंगे, पूछा जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग नहीं है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अब तो यहाँ पर स्त्रीलिंग की पहचान में मैं आपको कुछ यहाँ पर बताने वाली हूँ और वही बस आपको याद कर लेना है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो पहला आपको नोट करना है, वन मिनट दीजिएगा आप लोग। पहला आपको नोट करना है कि जितनी भी तिथियाँ होती हैं, तिथियों के नाम आपके क्या होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे आपसे कहा गया पहली, दूसरी, प्रतिपदा, पूर्णिमा, ठीक, तो ये क्या है, तिथियों के नाम है, ये स्त्रीलिंग होंगे। तो यही आपको नोट करना है, तिथियों के नाम किसके, तिथियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं, होते हैं। जैसे क्या होते हैं तिथियों के नाम, तो आप सभी को पता होगा, पहली, दूसरी, पहली, दूसरी, और क्या होता है, प्रतिपदा, प्रतिपदा और पूर्णिमा। दूसरा आपको यहाँ पर नोट करना है कि नदियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, चाहे कोई सी भी नदी हो, आपके दक्षिण भारत की नदी हो चाहे कहीं की भी नदी हो, वो सभी नदियाँ हमारी क्या होंगी, स्त्रीलिंग होंगी। तो यही नोट करना है कि नदियों के नाम, नदियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं। क्या होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक, जितनी भी नदियां हैं, चाहे आप यमुना कहें, चाहे आप गंगा कहें, चाहे आप कृष्णा कहें, चाहे आप कावेरी कहें, सब आपकी नदियों के नाम, गोदावरी कहें, ब्रह्मपुत्र कहें, कोई सी भी कहें, ये सभी जो नदियां हैं हमारी क्या हैं, स्त्रीलिंग है। आप स्त्रीलिंग को याद रख सकते हैं। दुनिया की जितनी भी सुंदर सुंदर चीज़ें हैं वो स्त्री स्त्रियों को अलॉट कर दीजिए। जैसे नदियाँ क्या हैं, सुंदर हैं, सुकून देती हैं, तो क्या हुआ, ये स्त्रीलिंग में डाल दीजिए आप लोग। पृथ्वी क्या है, पृथ्वी सुंदर है, पृथ्वी एक ग्रह है, ये भी स्त्रीलिंग में आता है। नक्षत्र सुंदर होते हैं, इनको भी स्त्रीलिंग में डाल दीजिए। ठीक, ये होता है। जैसे आपके कोयल हुआ, मैना हुआ, कैसी होती है, सुंदर होती है, तो कोयल मैना क्या है, ये भी आपके स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक, आप आसानी से याद रख सकते रख सकते हैं, कोई बड़ी बात है नहीं है। ठीक है, तीसरा आपको यहाँ पर देखना है, जितनी भी आपकी भाषा, बोलियाँ, लिपि होती हैं, वो सब हमारी क्या होती हैं, स्त्रीलिंग होती हैं। जैसे आपकी भाषा क्या है, हिंदी है, लिपि कौन सी है, देवनागरी, तो क्या हुआ, ये हमारी स्त्रीलिंग हुआ। तो नोट करिएगा, भाषा, बोली, भाषा, बोली और लिपियाँ, भाषा, बोली और लिपियाँ, भाषा, बोली और लिपियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं। कैसे होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक, जैसे मैं यहाँ पर आपको नोट करवा देती हूँ, हिंदी भाषा जो है आपकी हिंदी, और कौन सी आपकी संस्कृत भाषा है, संस्कृत है, ये क्या है आपकी, ये हमारी क्या है, स्त्रीलिंग है। देवनागरी अगर आपसे कहा जाए, देवनागरी, देवनागरी आपसे कहा जाए, ठीक है, पंजाबी, ये सब क्या है हमारे स्त्रीलिंग है। तेलुगु कहा जाए आपसे, ये क्या है हमारे स्त्रीलिंग है। ठीक है, तो ये भी आपको पता चल गया। अब एक और, अब आपको यहाँ पर देखिए, अभी तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको जाननी है। नक्षत्रों के नाम, चौथा आपको यहाँ पर नोट करना है, नक्षत्रों के नाम, नक्षत्रों के नाम क्या होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। नोट आप लोग पूरा लिख लीजिएगा, नक्षत्रों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे आपसे कहा जाए अश्विनी, ये क्या है आपका एक नक्षत्र होता है। रोहिणी आपसे कहा जाए, रोहिणी, ये क्या है हमारा नक्षत्र है। भरणी, ये हमारा नक्षत्र होता है। चार हो गए। आगे आपको नोट करना है पाँचवें से, तो हटा दिया मैंने। अभी यहाँ पर आप पाँचवें से नोट करिएगा इस तरीके से, फिफ्थ नंबर का। जिन शब्दों के अंत में ईया होता है वो स्त्रीलिंग होते हैं, तो यही नोट करना है। जिन शब्दों के अंत में, जिन शब्दों के अंत में क्या होता है, ईया, अंत में ईया, इस तरीके से लिखना है, ईया होता है, वह स्त्रीलिंग होते हैं, वह स्त्रीलिंग होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे कौन-कौन से शब्द हैं आपके, आप लोगों ने सुना होगा कुटिया, कुटिया सुना है, कुटिया, लुटिया, खटिया, कुटिया, खटिया और क्या लुटिया, तो ये क्या है हमारे स्त्रीलिंग है। आपसे ये पूछा जाता है चिड़िया, ये क्या है, स्त्रीलिंग है हमारे। ठीक, नेक्स्ट इसमें आपको नोट करना है छठवां, छठवां आपको याद रखना है कि जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में टा, वट और हट होता है वे स्त्रीलिंग होते हैं। तो लिखिएगा जिन भाववाचक, अभी आपको एग्जाम्पल बताऊंगी सब समझ में आएगा। जिन भाववाचक, भाववाचक संज्ञाओं, जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में, के अंत में क्या आता है, टा आए, ध्यान से देखिएगा, टा आए, बट आए, या फिर आपका क्या है, हट आए, हट आए, हट आता है, हट आता है, तो इनमें से कोई एक आए, ठीक है, तीनों नहीं, तो वह स्त्रीलिंग होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं।
स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे आपको मैं यहाँ पर एग्जांपल बताती हूँ तो आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। जैसे आपसे कहा जाए चिकनाहट, तो ये क्या है? स्त्रीलिंग है, चिकनाहट, क्योंकि इसमें हट आ रहा है, चिकनाहट। देखिए हट को पकड़िए इसमें। जैसे मैंने कहा आपसे बनावट, तो बनावट में आपने क्या पकड़ा? बट पकड़ा। अब मैं मैं आपसे कहूँ सजावट, तो आपने क्या पकड़ा? बट पकड़ा यहाँ पर। अब मैं कहूँ आपसे झंझट, तो झंझट में क्या होगा? टा होगा आपका। अब मैं आपसे कहूँ आहट, तो आहट में क्या होगा? टा होगा आपका। इस तरीके से याद करने हैं आपको। इसमें आपको एक और रूल आपको यहाँ पर याद रखना है कि जिन संज्ञाओं के अंत में खा होता है वे स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे ईख, भूख, चोट, ये सब आपके क्या होते हैं? ये सब आपके स्त्रीलिंग होते हैं। तो लिख लीजिएगा, जिन संज्ञा, जिन संज्ञा के अंत में, जिन संज्ञा के अंत में क्या होता है? खा, खरगोश वाला खरगोश, ठीक है, खरगोश होता है, होता है, खा होना चाहिए, खरगोश नहीं, तो स्त्रीलिंग होते हैं, तो वह स्त्रीलिंग होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे आपको मैं बताई हूँ अभी ईख, ईख लिखिएगा, ईख। और क्या होता है? भूख होता है आपका, भूख। और आपका क्या होता है? चोख होता है आपका। और क्या होता है? राख होता है आपका, ठीक, ये सब। नेक्स्ट आपको यहाँ पर सात हो गया, आठवां नोट करिएगा, आठवां इस तरीके से आपको फिर से आगे तक बनाते रहना है, ठीक है, जिस जब तक ख़त्म नहीं हो जाते। आठवां आपको याद रखना पृथ्वी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पृथ्वी कई बार पूछा जाता है, भाई पृथ्वी हमारी स्त्रीलिंग है, क्या है? स्त्रीलिंग है, ठीक, पृथ्वी। और आपको यहाँ पर याद रखना है जैसे कोयल, कुछ कुछ चीज़ें और आपको याद रखना है, जैसे कोयल हुआ आपका, मैना, मैना। एक आपको और याद रखना है चील, ठीक है, चील जो है आपकी स्त्रीलिंग होती है, ठीक। तो ये आपका हुआ स्त्रीलिंग पहचानने का एक कहेंगे कि तरीका, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं पुल्लिंग की पहचान। तो देखिए पुल्लिंग की भी पहचान देख लेते हैं भाई, पुल्लिंग की क्या पहचान है, पुल्लिंग की पहचान। आइए देखते हैं पुल्लिंग की पहचान में। तो इसमें भी आपको उसी तरीके से मैं नोट करवाऊंगी एक एक। तो पहला आपको यहाँ पर याद रखना है कि वर्णमाला के अनेक अक्षर के नाम जो हैं वो आपके क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं, ये आपको याद रखना है। अब आपको वर्णमाला के जो अक्षर हैं वो पता होगा, छोटा आ, बड़ा आ, ये सब क्या है हमारे पुल्लिंग में आएंगे। तो पहला तो यही नोट करना है कि वर्णमाला, वर्णमाला के अनेक अनेक अक्षरों, अक्षरों के नाम कैसे होते हैं, पुल्लिंग होते हैं, पुल्लिंग होते हैं।
ठीक, जैसे आपको यहाँ पर मैं नोट करवा देती हूँ। जैसे आपने कहा कि आपका छोटा आ है, ठीक है, धा है, चा है, जितने भी आपके होंगे, ला है, वाह है, हा है, ये सब क्या है हमारे, ये हमारे पुल्लिंग में आएंगे। ठीक, इसमें आपको दूसरा जो याद रखना है वो याद रखना है आपको कि देह के अवयवों के नाम। जैसे देह का मतलब क्या होता है, तालू हुआ, दांत हुआ, आपके कान हुआ, गला हुआ, तो ये सब क्या है, ये सब हमारा क्या है, पुल्लिंग में आते हैं। तो देह के अवयव, देह के शरीर, देह का मतलब क्या होता है, शरीर, देह के अवयवों, अवयवों के नाम क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं। नोट कर लीजिएगा पूरा कि पुल्लिंग होते हैं। जैसे मैं आपसे कहूँ मस्तक, आपका मस्तक यानी कि माथा, आपका रोम, आपका तालू, ठीक है, तालू हुआ आपका, गला हुआ आपका, कान हुआ, तो ये सब क्या है, ये सब हमारे हैं सिंपल सी भाषा में पुल्लिंग। ठीक, तीसरा आपको यहाँ पर याद रखना है द्रव पदार्थों के नाम। जितने भी द्रव पदार्थ हैं आपके, द्रव पदार्थों के नाम, द्रव पदार्थों के नाम क्या होते हैं, ये हमारे पुल्लिंग होते हैं। अब द्रव पदार्थ में क्या आएगा, घी खाते हो आप सभी लोग, घी होता है आपका, पानी होता है, तो पानी नोट करिए, सबसे पहले ज़रूरी यही है, घी, पानी, सोना, ठीक है, पानी, सोना, तांबा, तांबा हुआ आपका, तेल हुआ, ये सब हमारे क्या हैं, हमारे पुल्लिंग में ही आते हैं। ठीक, चौथा यहाँ पर आपको नोट करना होगा, आपसे कहा जाए अनाजों के नाम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जितने भी आपके अनाज हैं, अनाजों के जो नाम हैं, अनाजों के नाम हमारे क्या होते हैं, ये हमारे पुल्लिंग होते हैं। जैसे मैं आपसे कहूँ बाजरा, क्या कहूँ आपसे, बाजरा कहूँ, बाजरा, गेहूँ, गेहूँ कहूँ, चावल कहूँ, चावल कहूँ, और आपसे जैसे मैंने चना कहा, चना हुआ आपका, मटर हुआ आपका, मटर, और आपका जौ हुआ, जितने भी हमारे अनाज हैं ये सब हमारे पुल्लिंग में आते हैं। ठीक, चार हो गया। आगे आपको पाँचवें से नोट करना है, आगे लिखिएगा पांचवा, फिफ्थ नंबर पे आपको लिखना है कि पेड़ों के नाम, जितने भी आपके पेड़ हैं, ट्री, पेड़ों के नाम हमारे क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं, पुल्लिंग होते हैं, ये आपको लिख लेना है, पुल्लिंग होते हैं। कैसे होते हैं, पुल्लिंग होते हैं। अब जैसे पेड़ों के नाम में आप पीपल लिख लीजिए, आपके घर के पास होगा शायद पीपल होगा, नीम का पेड़ होगा, और शीशम होगा, सागौन होगा, ठीक है, शीशम, सागौन, जामुन, ठीक, तो ये क्या है हमारे, ये हमारे पुल्लिंग में आते हैं। अब जैसे मैंने कहा आपसे कि पर्वत आपके जो हैं, पर्वतों के नाम आपके, और जितने भी आपके पर्वत हैं और आपके कुछ ग्रह हैं जिनके नाम क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं। तो यहाँ पर आपको नोट करना है छठवां पर्वत और तथा कुछ ग्रहों के नाम, कुछ ग्रहों के नाम क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं, पुल्लिंग होते हैं।
जैसे अगर आप कहें तो आपका जैसे विंध्याचल पर्वत हुआ आपका, ठीक है, विंध्याचल, सतपुड़ा है आपका, हिमालय है आपका, ये सब क्या है हमारे पुल्लिंग होंगे। अब कुछ ग्रहों में आपको याद रखना है, आपका जो है सूर्य आपका जो है, चंद्र जो है आपका चंद्र, मंगल, ठीक, और आपका बुध, ये सब क्या है हमारे, ये सब हमारे आते हैं किसमें, हमारे पुल्लिंग में, ठीक। रत्नों के नाम जितने हैं आपके, कौन, रत्नों के नाम, ठीक, रतन टाटा नहीं, यहाँ पर रत्नों के नाम बोले जा रहे हैं, रत्नों के नाम, ये हमारे किसमें आएंगे, ये भी हमारे पुल्लिंग में आते हैं। तो जैसे आपका हीरा हुआ, हीरा, पन्ना, हीरा, पन्ना, मूंगा, और रत्नों के नाम जितने भी होंगे आपके, मोती भी होता है, ठीक है, मणिक भी होता है, माणिक, तो ये सब हमारे पुल्लिंग में आएंगे। अगर आपसे कहा जाए कि आपका समुद्र, तो देखिए समुद्र जो है हमारा ये पुल्लिंग में आएगा, भारत जो है हमारा पुल्लिंग में आएगा, देश हमारा पुल्लिंग में आएगा, नगर हुआ है हमारा पुल्लिंग में आएगा, द्वीप हुआ हमारा पुल्लिंग में आएगा, आकाश पाताल घर, आकाश, आकाश पाताल, पाताल घर, ये सब किस में आते हैं, पुल्लिंग में आते हैं। अब देखिए आपको इतना ही आपने पढ़ लिया, मन में आ रहा होगा इतना सब कैसे याद रखें, तो एक मैं आपको एक बहुत ही मज़ेदार सी चीज़ बताती हूँ, आप उसके बेसिस पर अपने परीक्षा का एक एक क्वेश्चन सही कर सकते हैं कि दिया गया शब्द हमारा स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। आपको क्या करना है, कोई भी शब्द दिया गया है, जैसे यहाँ पर दिया गया है जामुन, आपको यहाँ पर जामुन दिया गया है, अब आप यहाँ पर इसके पहले एक विशेषण जोड़िए, अच्छा, अच्छी, अच्छा और अच्छी विशेषण आपने जोड़ा। ध्यान से सुनिएगा, इस ट्रिक के माध्यम से आप अपना सारा का सारा क्वेश्चन सही कर लेंगे। अब देखो आपको क्या करना है, मैंने क्या कहा कि आप कोई भी शब्द उठाइए दुनिया का, उसके आगे आप एक विशेषण लगा दीजिए, अच्छा और अच्छी। आप बताइए कि क्या आप अच्छा जामुन कहेंगे कि अच्छी जामुन कहेंगे, तो आप कहेंगे अच्छा जामुन, अच्छा जामुन का पेड़ कहेंगे ना कि अच्छी जामुन का पेड़ कहेंगे, अच्छा जामुन का पेड़ कहेंगे। अगर अच्छा जामुन का पेड़ कहेंगे तो भाई ये हमारा पुल्लिंग हो गया है ना। मैं आपको यहाँ पर कई सारे आप शब्द चेक करके बताती हूँ, तो आपको इतना तामझाम करना ही नहीं पड़ेगा, लेकिन नियम तो नियम है, वो पढ़ाने ही पड़ते मुझे। जैसे सबसे पहले मैंने एक शब्द लिया सजावट, ठीक, मैंने आपसे क्या कहा, इस सजावट के पहले आप एक विशेषण लगाइए अच्छा, अच्छी, अच्छा और अच्छी, और सजावट को लिख लीजिए, सजावट को आपने लिख लिया सजावट। आप लोग एक बात बताइए, आप लोग क्या कहेंगे, अच्छा सजावट कहेंगे कि अच्छी सजावट कहेंगे? एक बात बताइए कॉमन सेंस से। तो आप कहेंगे कि मैम अच्छी सजावट होती, अच्छा सजावट नहीं होता है। अगर ये अच्छी है तो ये फिर क्या हुआ, ये फिर हमारा स्त्रीलिंग हुआ। अब चेक कर लीजिए आप लोग, हम मैंने अभी आपको ये बताया था स्त्रीलिंग आपका क्या है, सजावट आपका स्त्रीलिंग है। जैसे मैंने आपसे कहा चिकनाहट, मैंने आपसे कहा चिकनाहट, एक मैंने ये भी बताया था आपको चिकनाहट, तो चिकनाहट में आप बताइए कि क्या होगा, तो आप कहेंगे कि इसके पहले अच्छा या अच्छी लगा के देखिए, अच्छा लगाइए अच्छी, तो बताइए अच्छी चिकनाहट होगा कि अच्छा चिकनाहट होगा, तो आप कहेंगे अच्छी चिकनाहट होगा, यानी कि ये हमारा स्त्रीलिंग होगा। आपको कई सारे मैं यहाँ पर शब्द चेक करके दिखा देती हूँ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब जैसे मैंने कहा गिलास, ठीक है, कुछ यहाँ पर मैं शब्द पहले से लिख लेती हूँ। जैसे मैंने कहा गिलास, चावल कहा आपसे, ठीक है, मैंने कहा गला कहा आपसे, क्या कहा? गला, और फिर मैंने कहा आय कहा आपसे यहाँ पर, ठीक। अब इनको मुझे चेक करना है तो मैं क्या करूँगी, ठीक है। तो आप लोग एक बात बताइए, मैंने अभी आपको क्या बताया कि इनके पहले आप एक जो आपका विशेषण है अच्छा, अच्छा और अच्छी, अच्छा और अच्छी, फिर गिलास लिखिए। अब बताइए आप कि आप क्या लिखेंगे, अच्छा गिलास होता है कि अच्छी गिलास होता है? तो आप कहेंगे कि मैम अच्छा गिलास होता है। अगर अच्छा गिलास होता है तो ये पुल्लिंग हुआ ना। अब चावल में बताइए अच्छा चावल कि अच्छी चावल, तो कहेंगे अच्छा चावल, यानी कि ये पुल्लिंग हुआ। अच्छा गला कहेंगे कि अच्छी गला कहेंगे बताइए, तो कहेंगे अच्छा गला, जैसे तुम्हारा गला बहुत अच्छा लग रहा है तो क्या होगा, तुम्हारा गला बहुत अच्छा लग रहा है कि तुम्हारा गला बहुत अच्छी लग रहा है, तो आप कहेंगे अच्छा लग रहा है, यानी कि ये पुल्लिंग हुआ ना। अब आय जैसे हुआ तो मैंने कहा कि अच्छा आय और अच्छी आय, जैसे आपकी आय क्या है, अच्छी है, अच्छा तो नहीं कहेंगे ना आपका आय अच्छा है, बहुत सही, आप कहेंगे कि आपकी आय अच्छी है, यानी कि ये हमारा स्त्रीलिंग हुआ। सिंपल सी बात है ये तो। अब जैसे मैंने कहा भारत, आपसे कहा मैंने भारत, मैं क्या कहूँगी, अच्छी भारत? बिल्कुल भी नहीं, मैं कहूँगी अच्छा भारत। तो ये क्या हुआ, ये पुल्लिंग हुआ ना, अच्छा तो पुल्लिंग, अच्छी तो स्त्रीलिंग, सिंपल सी बात है। अब जैसे आकाश कहा मैंने, आकाश बताइए, आकाश के आगे मैंने अच्छा लगाया और अच्छी लगाया, तो अच्छा आकाश कहेंगे कि अच्छी आकाश कहेंगे, तो आप कहेंगे अच्छा आकाश, यानी कि पुल्लिंग हुआ। अगर यहाँ पर अच्छी लगता तो स्त्रीलिंग हो जाता। मैंने कहा घर, तो मैं क्या कहूँगी, अच्छी घर। आप लोग बताइए कि आपने कभी कहा मेरी घर बहुत अच्छी है? बहुत गलत है <laughs> ये तो ऐसे नहीं बोला जाता है, ऐसे बोला जाता है मेरा घर बहुत अच्छा है, तो यानी कि हमारा घर क्या हो गया, हमारा घर बहुत अच्छा है, यानी कि हमारा पुल्लिंग हो गया, है ना। ये आप आपको सीखना है। आपको जो मैंने नियम लिखवाए हैं देखो वो तो आपको याद रखने पड़ेंगे, लेकिन फिर भी दिमाग में आपको रहना चाहिए वो नियम। बाकी आप अच्छा और अच्छी ये जो है आपका विशेषण, इसको लगाकर आप सीख सकते हैं, कोई बड़ी बात है नहीं है, बहुत सिंपल है, ठीक। अब जैसे मैं एक और आपको यहाँ पर एग्जांपल देती हूँ, सोना। आप बताइए सोना अच्छा होता है कि अच्छी? जैसे मैंने कहा अच्छा सोना, तो मैं अच्छा सोना कहूँगी ना, यानी कि हमारा पुल्लिंग हुआ। पानी, अच्छी पानी, आप अच्छा पानी, आप कहेंगे कि अच्छा पानी लाओ, यानी कि ये पुल्लिंग हुआ, ना कि स्त्रीलिंग, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पर कहूँ गंगा, अच्छी गंगा होगी या फिर अच्छा गंगा होगा बताइए, तो आप कहेंगे कि मैम अच्छी गंगा होता है, तो यानी कि हमारा स्त्रीलिंग हुआ। स्त्रीलिंग अच्छी अगर सेट हो गया तो स्त्रीलिंग, अच्छा अगर सेट हो गया तो पुल्लिंग। समझ गए आप लोग? सिंपल सा देखिए मेथड है, कुछ आपको करना नहीं है। जैसे यहाँ पर मैंने लिया चिड़िया, चिड़िया मैं क्या कहूँगी, अच्छा चिड़िया कि अच्छी चिड़िया, तो आप कहेंगे मैम अच्छी चिड़िया कहेंगे, यानी कि चिड़िया हमारा स्त्रीलिंग हुआ। सिंपल सी बात है, कितनी सिंपल सी ट्रिक है ये।
अब जैसे मैंने यहाँ पर कहा आपसे, मैं यहाँ पर एग्जाम्पल लेती हूँ, रोटी, टोपी, रोटी, टोपी, और कुछ और एग्जाम्पल ले लेती हूँ, नदी ले लिया जैसे मैंने, चिट्ठी ले लिया आपका, चिट्ठी ले लिया, और बात ले लिया आपका। अब यहाँ पर इनको चेक करना है, ये लास्ट है, अब आप सीख गए होगे। अब जैसे रोटी है, मैंने कहा अच्छा रोटी या अच्छी रोटी, तो आप कहेंगे अच्छा रोटी नहीं होता, अच्छी रोटी होता है, यानी कि ये स्त्रीलिंग हुआ, सिंपल सी बात हो गई। टोपी, अच्छा टोपी या अच्छी टोपी, तो आप कहेंगे आपने बहुत अच्छी टोपी पहनी हुई है, है ना, तो यानी कि ये हमारा स्त्रीलिंग हुआ। आप बनाकर देख सकते हैं। नदी, अच्छी नदी या अच्छा नदी, तो आप कहेंगे अच्छी नदी, यानी कि स्त्रीलिंग, ठीक है। अच्छी चिट्ठी होता है या अच्छा चिट्ठी, अच्छी चिट्ठी होता है, तो स्त्रीलिंग हुआ। बात, अच्छी बात हो गया या फिर अच्छा बात होगा, अच्छी बात होती है ना कि अच्छा बात, तो ये क्या हो गया, स्त्रीलिंग। अब देखिए आप दुनिया का कोई सा भी शब्द चेक कर लीजिए, समझ आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर आपको ये टॉपिक भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। <laughs> यहाँ पर भी देखिए मैंने अच्छा बोल दिया, तो यहाँ पर आपको यही समझना था और आशा करती हूँ कि आपको समझ में भी आया होगा और आप इसको पढ़ेंगे ठीक से और नोट किया ही होगा और रिवीजन करेंगे। सुबह से ऐसे ही पढ़ते रहिए। आज आपका ये लास्ट वीडियो था आपकी हिंदी का, तो अब बोलिए सत्यनारायण भगवान की जय। ये आपका लास्ट वीडियो था, तो यहाँ पर आपने सारी चीज़ें अब ख़त्म कर ली हैं। आशा करती हूँ कि आप सभी लोगों को सारे टॉपिक समझ में आए होंगे। मिलते हैं अब नेक्स्ट सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।